कर जैसा कि हमने सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन ने रूल नमबर टू एंड फ्री पढ़ा था आज उसी का रूल नमबर फोर कंटिन्यू करते हैं जैसा कि सिंगुलर नाउन में अगर आपका कोई बी वर्ड एंड हो रहा है वाय से ठीक है और उसमें वाय के पहले अगर आपके कोई वावल है तो उसे प्लूरल मनाने के लिए हम लोग वाय को रिमूपने करेंगे simply add कर देंगे S ठीक है? जैसे example में देखते हैं, अगर कोई example है यहां क्या है last में B है last में है Y, उसके पहले है A, जो की आपका वोबल होता है वोबल्स में क्या-क्या आते हैं? A, E, I, O, U, यह सारे हमारे वोबल्स हैं तो अगर Y के पहले कोई वोबल आपा है, ठीक है? तो इसमें अब लोग simply add करेंगे S, तो B है, तो क्या हो जाएदा? Bays Trey, Trays Toy Toys Rule number 5 जब भी singular noun में अगर आपका कोई भी word end हो रहा है Y से ठीक है? तो उसे और उसके पहले अगर consonant है, ठीक है? तो उसे plural बनाने के लिए हम लोग उससे Y को remove करेंगे और उसमे add करेंगे I, E, S मैंने क्या होला? कि Y है, उसके पहले consonant है, तो उसे plural बनाने के लिए हम लोग add करेंगे I, E, S जैसे example में देखते हैं city है, एक example आपका इसमें last में Y है, उससे पहले एक consonant है अब इसे plural जब बनाएंगे तो Y को remove करेंगे, add करेंगे I, E, S, देखिए cities मैंने क्या किया? Y हटाया I, E, S किया उसी तरह puppy का होगा puppies query queries इसी तरह और भी examples होगे तो आपका ये rule Y वाले में follow करेगा Thank you guys, आज के लिए इतना ही Please like, share and subscribe my channel